Hello guys, I am Mahavir, welcome to my channel the mining king. चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज हम बात करेंगे underground mines के बारे में। मैं आपको दिखाऊंगा underground mines का लेआउट। आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह का दिखता है underground mines का लेआउट। चलिए बात कर लेते हैं underground mines में किए गए सभी डेवलपमेंट के बारे में। तो उसमें आता है सबसे पहले शाफ्ट। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है underground mines के लिए। ये underground mines का एंट्री या एग्जिट आप समझ सकते हैं। शाफ्ट के ऊपर हेड फ्रेम बना हुआ होता है जिससे हेड शिव और होस्ट ड्रम कनेक्ट होता है और होस्ट ड्रम से एक ओवरविंड रोप ली जाती है जो स्किप और केज को कनेक्ट करती है। इस होस्ट ड्रम के वजह से ही ये स्किप और केज काम करते हैं ऊपर नीचे की तरफ। शाफ्ट के अंदर दो लगे हुए होते हैं, स्किप और केज। केज काम आता है वर्कर्स को लाने ले जाने के लिए और स्किप काम आता है और और वहाँ इस्तेमाल आने वाले इक्विपमेंट्स के लिए। अगला है levels, a path to reach to ore body, यानी कि एक रास्ता जो ore body तक जाता है। ये शाफ्ट और ore body के बीच में बनाया जाता है, मतलब एक दूसरे को कनेक्ट करने के लिए बनाया जाता है ताकि वर्कर्स फेस तक पहुंच सके extraction के लिए। वैसे इन लेवल्स के बीच में कुछ सब लेवल्स भी बने होते हैं जो एक मेन लेवल से दूसरे मेन लेवल को कनेक्ट करते हैं। आगे है ore body, a bunch of solid mass which consist low grade as well as high grade of ore, यानी कि जहां हमारा हाई ग्रेड और लो ग्रेड का ओर पाया जाता है और जहां हम extraction करेंगे उसे हम ore बॉडी कहेंगे। ग्रेड से आप समझ सकते हैं एज ए क्वालिटी, मतलब किस क्वालिटी का ओर है। अगला है ओर पास। ओर पास यानी कि underground mines के अंदर एक पैसेज बनाया जाता है एक्सट्रैक्टेड ओर को पास करने के लिए ऊपर से नीचे की ओर, उसे ओर पास कहते हैं। नेक्स्ट है ओर बिन। ओर बिन यानी कि स्टोरेज। underground mines में ओर को स्टोर करने के लिए एक स्टोरेज बनाया जाता है, उसे ओर बिन कहते हैं। अगला है वेंटिलेशन। वेंटिलेशन यानी कि underground mines के अंदर ऑक्सीजन की काफ़ी प्रॉब्लम होती है और वहाँ कई सारी जहरीली गैसेस भी होती है। इस वजह से वहाँ वेंटिलेशन सिस्टम लगाया जाता है ताकि mines के अंदर फ्रेश एयर और फ्रेश ऑक्सीजन भेजी जा सके, ताकि वर्कर्स को वहाँ सांस लेने में कोई दिक्कत ना हो और वो आराम से काम कर सकें। लास्ट है sump. Sump is a space that collects undesirable water और केमिकल्स इन mines. Underground mines में कई बार क्या होता है कि extraction करते करते कोई अनवांटेड वाटर बॉडीज़ मिल जाती है या फिर पत्थरों वगैरह में से एक पानी निकलता है, तो उस पानी को इकट्ठा करने के लिए एक छोटा तालाब या एक छोटी जगह बनाई जाती है underground mines के अंदर ही कि उस पानी को इकट्ठा किया जा सके और उस पानी की वजह से या उस केमिकल के केमिकल की वजह से mines को कोई नुकसान ना हो। वैसे अगर आपने काला पत्थर मूवी देखी है अमिताभ बच्चन की, तो वो भी इसी के ऊपर बनी है। वहाँ पे भी एक बहुत बड़ा डिजास्टर होता है जिसमें कई लोग मारे जाते हैं पानी के कारण। extraction करते करते वहाँ पानी निकल आता है। तो बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आप mining के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you.